दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GS Vision Academy पर। तो आज हम देखेंगे कि आपका जो है sahayak grade 3, sahayak grade 3 exam को लेकर के आज हम रीजनिंग पेपर देखेंगे। और इससे पहले मैं बता दूं आपको प्लेलिस्ट बना दिया हूं sahayak grade 3 का भर्ती परीक्षा 2024, उसमें जाकर के आप देख सकते हैं जो CG High Court sahayak grade 3 का एग्जाम अभी पास में ही होने वाला है या किसी भी sahayak grade 3 एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि सामान्य मानसिक योग्यता मतलब रीजनिंग से हम पार्ट से आज क्वेश्चन देखेंगे, सॉल्व नहीं करेंगे, केवल आंसर देखेंगे, किस तरह से क्वेश्चन पूछा गया उस प्रारूप को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले चैनल में पहली बार जुड़े होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि हमारे चैनल के माध्यम से जीके, जीएस और मैथ्स का कभी आप अध्ययन कर पाएँ। चलिए यहाँ पे है भिन्न को ज्ञात करें। तो देखिए 81 नंबर का, तो भिन्न कौन सा है, यू आर टी एरे। तो दे डी कोडिंग और ये जो इससे पढ़ना है आपको, किस किस सेक्शन से हमें करना है ये हमें पता चल रहा है। अगला देखिए ये चित्र वाला भी पूछा जा रहा है, तो इसे भी आपको देखना है 82 नंबर का। तो चलिए देखते हैं, उस उत्तर चित्र से एक उपयुक्त चित्र चुनिए जो प्रश्नवाचक चिन्ह को प्रतिस्थापित करे। अब देखिए इसलिए देख रहे हैं क्योंकि इस हिसाब से हम आगामी एग्जाम का हम तैयारी कर सकें। तो ये जो चित्र बनाने वाला इससे क्वेश्चन पूछेगा। तो देखिए ये पहला इस तरह से चित्र बना है, दूसरा ये वाला है, तीसरा ये वाला है। अब चौथा कौन सा आएगा तो इसको तो सॉल्यूशन करेंगे तब पता चलेगा आपको। ऐसे आंसर देखने से आपको पता नहीं चलेगा, केवल मैं इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि आप इसको देख करके आप अध्ययन कर सकें इस चैप्टर से, मतलब किस किस खंड से पूछा गया है। तो देखिए तीसरे नंबर में ये चित्र बनेगा, क्योंकि देखिए पहले त्रिभुज बना, फिर उसके बाद इस तरह से बनाया, फिर लास्ट में ये अंदर आ जाएगा और लास्ट में सर्कल है। तो ये तीसरा सी तीसरा आंसर लिया गया है इसमें। चलिए 83 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित चित्र में वर्गों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो वर्ग कैसे बनेंगे, मतलब ये वर्ग होता है तो ये इतन, इसकी संख्या कितना है 83 में, तो इसको देखेंगे हम लोग तो इसका संख्या कितना होगा, जैसे ये वाला, ये वाला और ये वाला, इस, इस तरह से 4 तो यही हो गया, फिर उसके बाद एक 5 ये हो जाएगा और 6, इस तरह से ये सी जो है करेक्ट आंसर लिया गया है। 6 वर्ग बनेंगे इसमें, मतलब तो वर्ग से संबंधित भी आपको देखना है। मेरे कहने का मतलब है कि किस तरह से क्वेश्चन पूछा गया है जिसके हिसाब से हम आगामी तैयारी कर सकें। चलिए अगला है, यदि बी और ई गणित और इतिहास में अच्छे हैं, ए और बी इतिहास और भौतिक में अच्छे हैं, ए और डी सी भौतिकी रसायन में अच्छे हैं, सी और ए भौतिकी और कंप्यूटर विज्ञान में अच्छे हैं, डी ई रसायन और गणित में अच्छे हैं, तो कौन भौतिक, भौतिकी गणित और इतिहास में अच्छा है। तो देखिए ये क्या है, रीजनिंग जब आप आ, प्रैक्टिस करेंगे उससे आएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी जो है करेक्ट आंसर लिया गया है। इसको माना गया है कि बी जो है भौतिक, गणित और इतिहास में अच्छे हैं। तो देखिए आंसर देखने से आपको पता नहीं चलेगा, केवल हम जो है यहाँ पे, अ, देख रहे हैं कि क्वेश्चन कैसे पूछा गया है, क्वेश्चन का प्रारूप के लिए हम पढ़ रहे हैं। भिन्न को ज्ञात करना है तो देखिए ये जो अंक गणितीय जो संक्रियाएं होगा उसमें रीजन, रीजनिंग करिएगा, उससे भी पूछा गया है। पचासी नंबर में देखते हैं क्या आंसर लिया गया था इसका, तो छत्तीस से एक सौ उन्नीस ये भिन्न लिया गया है, कहीं ना कहीं ये एक दूसरे से संबंधित है बाकी। तो इस तरह से आ, क्वेश्चन पूछा गया है रीजनिंग से। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा चित्र समुद्र, जहाज और नाविक के मध्य संबंध को, सही संबंध को दर्शाता है। देखिए समुद्र है, जहाज है और नाविक है, इनके संबंध को दिखाता है। तो देखिए 86 नंबर का कौन सा है कि देखिए ये वाला चित्र दिखाया गया, जानते हैं कि आ, ये जो नाविक है वो सभी जहाज में है, फिर सभी जहाज समुद्र में है, इस तरह से बनता है। तो ये जो है डी करेक्ट आंसर होगा छियासी का। सतासी नंबर का है, वह संख्या ज्ञात कीजिए जो प्रश्नवाचक चिन्ह को प्रतिस्थापित करता है। तो ये गणितीय संक्रियाएं वाला में से देखिएगा आप, ये चीज़ बता रहे हैं। तो यहाँ देखिए कौन सा है, इसमें यहाँ पे है, तो यहाँ पे क्या आएगा, फाइव आएगा, फाइव लिया गया है एटी सेवन का। और इसका रीजनिंग आपको वाइट बोर्ड में चाहिए तो मैं बता दूंगा, रीजनिंग जब हम करेंगे तो इसका डिटेल मैं आपको बताऊंगा। अगला पद ज्ञात करें, जब हम छात्रावास अधीक्षक और अन्य परीक्षा का रीजनिंग करेंगे उस समय ये सारे क्वेश्चन कर लेंगे। अगला पद ज्ञात करें तो एक दो पाँच और छब्बीस, तो अगला पद कौन सा है, यहाँ पे छः सौ सतहत्तर लिया गया है, एटी एट का सी करेक्ट आंसर लिया गया है। फाइनल मॉडल आंसर के साथ देख रहे हैं व्यापम कैसे हम, और यहाँ पे ये नवासी नंबर का क्वेश्चन विलोपित किया गया था व्यापम के द्वारा। अब चलिए देखते हैं नब्बे नंबर का क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। उत्तर चित्र से कौन सा चित्र अगला होगा, देखिए इसमें से कौन सा चित्र अगला होगा, तो देखिए इसके बाद देखिए एल इस तरह से हो गया, फिर ये ऊपर हो गया, फिर ये इस तरह से हो गया, तो कौन सा होगा देख लीजिए नाइन्टी नंबर का किसको आंसर लिया गया है, तो ये दूसरा चित्र को लिया गया है, किसको लिया गया है, बी, नाइन्टी का बी। तो ये चित्र वाला जो है इसको आप अच्छे से करिए, इसमें से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जा रहा है। इक्यानवे नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, अगला पद क्या होगा, तो देखिए गणितीय संक्रियाएं और चित्र बनाना, तो अगला बावन होगा और चित्र बनाना इससे ज़्यादा पूछा गया है। एक क्वेश्चन और पूछा है, देखिए क्या है ये नया टाइप का, यदि वाल को डोर और डोर को विंडो, विंडो को फ्लोर और फ्लोर को ये, ये देखिए लिखा है वेंटिलेटर, वेंटिलेटर को रूफ और रूफ को वाल कहा जाए तो व्यक्ति कहाँ खड़े होंगे। तो देखिए 92 नंबर का, तो इसमें कहाँ खड़े होंगे, वेंटिलेटर, आंसर लिया गया है 92 का डी। तो इस तरह से ये भी क्वेश्चन आपको करना है। अगला है यदि जी ओ को बत्तीस, एस एच ई को उनचास, होम को क्या लिखा जाएगा। तो देखिए ये सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा नहीं है, जब हम सॉल्व करेंगे तो पता चलेगा सिक्सटी सेवन लिखा जाएगा।
इस तरह से। चलिए तिरानवे के बाद चौरानवे नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। आ, वह चित्र को पहचानिए जो प्रारूप को पूर्ण करता है। तो देखिए चित्र एक बार सीधा है, फिर उसके बाद इसके ऊपर में ऐसे बिंदु बना है, फिर उसके बाद इसको नीचे कर दिया गया है, फिर उसके बाद क्या आएगा, क्या आएगा अगला चित्र, ऐसा पूछा जा रहा है, तो ये बी आएगा, ऐसा लिया गया है। तो चलिए चौरानवे का बी, ये आपका प्रैक्टिस करने से ही आएगा, अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए आप। आ, वह संख्या ज्ञात कीजिए जो प्रश्नवाचक चिन्ह को प्रतिस्थापित करता हो, 95 का। तो देखिए कौन सा प्रतिस्थापित करता है, तो ये 20 आंसर लिया गया है 95 का सी। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। देखिए चित्र बनाइए, चित्र को पहचानिए और प्रारूप को पूर्ण करता हो। तो ये जो है देखिए ये जो चित्र है पूरा, उसमें पहला इस तरह से है, फिर दूसरा इस तरह से है, तो आप यहाँ से देखना है ये इसमें क्या बना, फिर उसके बाद इसमें कैसे किया गया है, फिर इसमें। तो ये जब रीजनिंग करेंगे आप तो समझ में आ जाएगा। ये बी को लिया गया है आंसर यहाँ पे, तो कुछ ना कुछ दिख रहा होगा इसमें, कुछ ना कुछ, या तो किसी में ऐसे किया जाता है, किसी में बिंदी डाला जाता है, या किसी में एक चीज़ और ऐसे बढ़ा दिया जाता है। तो इस तरह से आपको पहचानना होता है। तो ये जब क्लास होगा तब समझ में आएगा। केवल यहाँ क्वेश्चन का प्रारूप देख रहे हैं हम लोग, एक्चुअल कहें तो किस तरह से पूछा गया। श्रृंखला की अगली अक्षर ज्ञात कीजिए। तो देखिए अगली अक्षर कौन सा है, ओ हो जाएगा, सी को आंसर लिया गया है, तो अगली अक्षर वाला ऐसे क्वेश्चन भी आपको करना है। 98 का देखिए, यदि देखिए ये त्रिभुज बी और ए प्लस बी और ए इस तरह से चिन्ह दिया है, प्लस बी प्लस फाइव, तो इसका आंसर क्या होगा, 98 का ये बी लिया गया है। तो आप देखिए इस तरह से भी आपको करना है, रीजनिंग में जा कर के प्रैक्टिस करना है ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में समांतर चतुर्भुजों की संख्या पूछा है। अब देखिए यहाँ पे समानांतर चतुर्भुज की संख्या पूछा है, तो ये क्या होगा, तो इनमें से कोई नहीं लिया गया है आंसर, मतलब दो चार पाँच इनमें से कोई भी नहीं आ गया, तो समानांतर चतुर्भुज कौन सा होगा, तो इसे जो है रीजनिंग में इस क्वेश्चन को भी हमें करना है। यहाँ देखिए यदि आयत खिलाड़ी है, ये जो आयत ऐसा दिया है ये खिलाड़ी है, वृत्त अभिनेता और त्रिभुज भारतीयों को दर्शाता है, तो कौन सा क्षेत्र भारतीय अभिनेता जो खिलाड़ी नहीं है को दर्शाता है, तो देखिए सौवें नंबर का, तो ये जो सी है ये सी जो है दर्शाएगा। तो देखिए इसमें क्या है, इस तरह से जो लिया रहता है इसमें देखना पड़ता है कि किसका भाग आ रहा है और किसका नहीं आ रहा है। तो चलिए इसका भी करा दूंगा। अगला जो है जब हम रीजनिंग करेंगे उस समय देखेंगे। उत्तर चित्र से कौन सा अगला चित्र होगा, 101 नंबर का क्वेश्चन। तो देखिए इसमें फर्स्ट होगा, ये वाला जो पहला है ये आएगा। तो चित्र से संबंधित बहुत ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिला है। अगला देखते हैं, पांच सरल रेखाओं से बन सकने वाले अधिकतम त्रिभुजों की संख्या क्या होगी, तो देखिए 102 का 10 होगा, ये आंसर लिया गया है। अब देखिए ये वाला भी क्वेश्चन आया है, यदि भाग का अर्थ धन, गुणा का अर्थ ऋण, धन का अर्थ गुणा, ऋण का अर्थ भाग, और तो इस तरह से इसमें चिन्ह बदल जाएगा। फिर जब हम सॉल्व करेंगे तब इसका आंसर आएगा। तो इसका आंसर बारह लिया गया है सी। एक सौ तीन का एक सौ चार नंबर का क्वेश्चन, श्रृंखला में लुप्त पद ज्ञात कीजिए, तो इसमें भी सी वाई क्यू। तो इस तरह से जो श्रृंखलाएं वाला है, जो अंग्रेजी अक्षर और गणितीय संक्रियाएं, ये दोनों का आप बहुत अच्छे से करिए, सबसे ज़्यादा देखने को मिल रहा है sahayak grade 3 में। श्रृंखला में लुप्त पद को ज्ञात कीजिए, ये भी पूछा है 105 नंबर का, तो इसमें क्या होगा, आर यू आएगा। तो ये जो संक्रियाएं हैं इसे आपको जरूर करना है। यदि देखिए क्या लिखा है, मिलिट्री को ये लिखा गया है एक दो तीन चार पाँच छः लिखा जाता है, तो टी I am L E को किस प्रकार लिखा जाएगा, तो ये कूट होता है, जैसे एम को किस अक्षर से दिया गया है, एक से दिया गया है। ये रीजनिंग करेंगे तब आपको समझ में आएगा। तो चलिए सीधा आंसर देख लेते हैं, ये भी आपको करना पड़ेगा। तो 106 नंबर का यहाँ पे बी लिया गया है four to one five seven. जब तक आप रीजनिंग नहीं करेंगे आंसर से कोई समझ नहीं आएगा, केवल क्वेश्चन का प्रारूप देख रहे हैं यहाँ पे। मैं बार बार कह रहा हूँ इन बातों को। 107 नंबर का निम्न को ज्ञात करें, तो निम्न को ज्ञात करें। अब देखिए 107 में देखते हैं हम लोग यहाँ पे सर्प, तो सर्प जो है भिन्न है सबसे। अगला जो है 108 नंबर का क्वेश्चन देखिए, फिर संख्या पूछा गया है, प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा, तो देखिए यहाँ पे 9 आएगा, ये 3 के बाद। तो ये कहीं ना कहीं गणितीय संक्रियाएं रहता है, ऊपर से नीचे का, नीचे से ऊपर का। तो जब गणितीय संक्रियाएं करते हैं तब ये समझ में आता है। ये जो रीजनिंग है वो हमारे CGPSC में आप जा करके या छात्रावास अधीक्षक में मैं रीजनिंग करा दिया हूँ, उसमें जा करके आप जरूर देख लें। महिला पर्यवेक्षक में भी बहुत सारा करवाया हूँ, प्ले लिस्ट बनाया हूँ अलग से, उसमें जा करके आप जरूर देखें, उसमें आपको हेल्प मिलेगा। तो देखिए ये जो है अगला पद क्या होगा, सॉरी दी गई श्रेणी में गलत पद ज्ञात करें, तो गलत पद कौन सा है 109 का, तो 109 नंबर का देखते हैं, ये नौ सौ चौरासी जो है दिया है, ये गलत पद है, ये कहीं ना कहीं गणितीय संक्रियाएं नहीं होगा इसमें। अगला फिर देखिए चित्र से पूछा जा रहा है, तो चित्र कागज का टुकड़ा निर्माण करना ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप बहुत अच्छे से करिएगा। तो यहाँ देखिए उत्तर वाला चित्र कौन सा होगा, तो ये फर्स्ट वाला जो दिख रहा है आपका ए ऑप्शन में ये होगा। तो ये 110 नंबर क्वेश्चन तक का था। अगला जो है गणित का है, ये गणित अगर आपको देखना है क्वेश्चन तो आगे देख लेंगे। तो आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही। और जो कंप्यूटर से संबंधित सॉल्व पेपर है वो जब हम hostel warden का करेंगे तो उस समय भी देखेंगे, तो आप उसे जो है जा कर के ज़रूर देखिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कंप्यूटर क्लासेस, आप सभी को पता है। तो अगला वीडियो जो है आपका जीके जीएस का फिर से मैं देखूंगा कुछ कौन कौन सा ईयर में।